हेलो एवरीवन, मैं Mithun Singh स्वागत करता हूं आप सभी का। आशा करता हूं आप सभी बहुत अच्छे होंगे। पारा टीचर भर्ती यानी कि पारा शिक्षक भर्ती के लिए जो है एक नए जिले से रिक्रूटमेंट आई है। इस वीडियो में इसी के ऊपर डिस्कस करेंगे और जैसे जैसे हर जिले से रिक्रूटमेंट आती है अलग अलग जिले से, तो उसकी वीडियो मैं आप लोगों के लिए अलग अलग से लेते आऊँगा। बाय द वे, आप वीडियो जो है किस जिला के लिए वेट कर रहे हो कि किस जिले से रिक्रूटमेंट आए तो उसकी सूचना आपको मिले। बाय द वे, ये वीडियो मैं आपको आप लोगों के लिए जो है देवघर से बना रहा हूँ। जैसे ही आपके अलग अलग जामताड़ा हो गया, गढ़वा हो गया, पलामू हो गया, अलग अलग जगह से जैसे ही रिक्रूटमेंट आएगी उसकी सूचना मैं आपको दूंगा। बाय द वे, आप पहली बार चैनल पे आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना है, वीडियो को लाइक करना है और इसे अपने दोस्तों के बीच शेयर जरूर कर दें ताकि और लोग भी जो है चैनल के साथ जुड़ पाएँ और इन्फॉर्मेशन ले पाएँ। अब देखिए, जो लोग सहायक आचार्य की भर्ती की जो है तैयारी कर रहे हैं उनको ये वीडियो नहीं देखना है, आप वापस चले जाइए। इस पारा टीचर के भर्ती में आपका कोई काम नहीं है। भले ही नए जिले से रिक्रूटमेंट आएगी, आप इस फॉर्म को अप्लाई नहीं कर पाओगे। ये रिक्रूटमेंट देखिए, मैं आपको पीडीएफ ओपन करके दिखाता हूँ ताकि आप चीज़ों को अच्छे से समझ पाएँ। ये देखिए, ये कार्यालय जिला शिक्षा अधीक्षक देवघर से ये रिक्रूटमेंट आई है। यहाँ से आप देख पाओगे हाईकोर्ट के ऑर्डर के बाद से जो है ये आप खुद से अगर वेबसाइट से डाउनलोड करना चाहते हो तो Deoghar dot N I C dot in पर आपको जाना होगा और लेटर के माध्यम से आपको जो है आवेदन करना होगा। यहाँ से देख लीजिए, आईएससी के लिए जो है पारा और गैर पारा, साथ में ग्रेजुएट टीचर के लिए जो है काउंसलिंग होगी बीस छः को, यानी कि बीस जुलाई को। बाईस से सत्ताईस जुलाई के बीच जो है आवेदन प्राप्त करने की तिथि है। इसके अलावा स्क्रूटनी की जाएगी कौन सा आवेदन सही है और कौन सा गलत, ये तेईस से इकतीस जुलाई तक चलेगा। काउंसलिंग आपका जो है एक तारीख को होगा, एक अगस्त को होगा और अंतिम चयन सूची जो है सात अगस्त को जारी कर दी जाएगी, यानी कि सिलेक्शन हो जाएगा। ठीक है, अब यहाँ से देख लीजिए, इन्होंने बिल्कुल पीडीएफ वगैरह निकाल के रखा है, कितने शिक्षकों की जो है वैकेंसी वगैरह जो है यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगी, खाली है। तो ये भर्ती के लिए कौन अप्लाई कर सकता है, सबसे बड़ी बात ये आती है। तो इस भर्ती के लिए सिर्फ और सिर्फ वही व्यक्ति अप्लाई कर सकते हैं जिन्होंने जे टेट 2012 का जो है आवेदन, आई मीन जे टेट 2012 जो है क्वालिफाई किया है। इसके बाद जो है रिक्रूटमेंट एक्चुअली उसमें काउंसलिंग होती थी और जॉब हो जाती थी। तो काउंसलिंग के बाद भी अगर सीटें खाली रह जाती है तो जे टेट जो 12 पास विद्यार्थी हैं वो अप्लाई कर सकते हैं और जॉब ले सकते हैं। लेकिन एक कैच ये भी है, जो लोग पिटिशनर बने थे वही लोग यहाँ पे जॉब ले पाएंगे। तो चलिए मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आपने वीडियो को यहाँ तक देखा, प्यार दिया, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। आने वाले समय में आपको और जिले से रिक्रूटमेंट की सूचना इसी चैनल के माध्यम से मिलते रहेगी। Thank you so much.